Hello guys, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि अभी जो rule changes होने वाले हैं ना, उस पर हम करेंगे क्या, क्योंकि मैं ये सुन सुन के पक चुका हूँ, बहुत सारा वीडियोस देखा, हर में यही बता रहे हैं कि rules changes होने वाले हैं, लेकिन कोई सॉल्यूशंस नहीं बता रहा है। ओके, तो ये वीडियो में मैं उसमें करना क्या चाहिए वो बारे में बात करूँगा, जो अभी मेरे स्टेज में जितना भी मास्टर्स कर रहे हैं लोग, वो सबको ये चीज़ मन में चल रहा होगा। ओके, चाहे वो उसको कितना भी इग्नोर करे, अरे जो होगा देखा जाएगा, लेकिन इनसाइड दिमाग में ये चीज़ चलता रहता है, कभी ना कभी ये चीज़ आता रहता है लोगों का, समझ रहे हो। और बात ये है कि एक चीज़ तुम लोग को पहले पता होना चाहिए, लाइक एक और चीज़ मैं पहले बता दूं कि मैं इसमें पी आर्स के बारे में बात करूंगा। मेन तो हमारा इधर TR से लेना देना है, उसका बात करूंगा, वो नहीं कम होना चाहिए था यार, उसी में ये लोग ने दिमाग लगा दिया है। और रह गया PR pathways जो है ना, यहाँ पे लोग कितना टाइप का PR के लिए दिमाग लगाते हैं, वो भी मैं इसमें थोड़ा बहुत शेयर करूँगा। ओके, और पहले चीज़ ये बात होना चाहिए, ये चेंजेस हो क्यों रहा है। ओके, ये मेनली न्यूजीलैंड का सिटीजन्स 32% है यहाँ पे, और माइग्रेंट्स यहाँ पे 30% है, यहाँ पे जो नए आए हैं। ओके, तो इन लोगों ने क्या किया, 32% जो न्यूजीलैंड का सिटीजन्स है ना, उन देखो उन लोगों को अनदेखा कर दिया है। और जो हम लोग इमिग्रेंट्स है ना, 30% जो इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश या जितना भी कंट्रीज से आते हैं यहाँ पे, जो inernational students है, उन लोगों को मेन टारगेट कर दिया इन लोगों ने। अब बचा कौन, वही न्यूजीलैंड का इन लोगों के साथ बहुत अच्छा रिलेशन है, Australia New Zealand like brothers, और जैसे इंडिया नेपाल जैसे ब्रदर्स की तरह रिलेशन है ना हम लोगों का, इन लोगों का भी ऐसा ही रिलेशन है। तो इन लोग कुछ बोल नहीं सकते न्यूजीलैंड सिटीजन को। तो भाई अगर सीधा हाथ से अगर घी ना निकले ना, तो उंगली को टेढ़ा करना पड़ता है, बोलते हैं ना लोग। तो उसी हिसाब से बहुत लोग न्यूजीलैंड जा रहे हैं, वहाँ पे सिटीजन्स होके Australia आ रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पे 32% न्यूजीलैंड सिटीजन्स हो चुका है। मुझे पता है उसमें बहुत लोग बाहर का लोग होंगे। और रह गया इधर जो इमिग्रेंट्स है ना, हम लोग, हम ही लोग की वजह से मोस्टली, मैं ये नहीं बोलूँगा सारा हम ही लोगों की वजह से इन लोगों का इकोनॉमी बढ़ रहा है ये सब, क्योंकि इधर हम लोग के वजह से ही मोस्टली इन लोगों का फ़ायदा है। ओके, और ये हम ही लोग को रोक रहे हैं। तो हम भी यार कोई दिक्कत लेने का बात नहीं है। Australia में अगर हम लोग को 4-5 साल भी रहने को मिल रहा है ना, it's worth it, क्योंकि हम लोग जिस लेवल का स्टडी करते हैं और ऊपर से यहाँ पे एक्सपीरियंस लेते हैं, जो नॉलेज सीखते हैं ना, और जो अर्निंग करते हैं, वो बहुत वर्थ it है। उतने में हम लोग को बहुत सेटिस्फाइड रहना चाहिए। और हम एक कस्टमर्स की तरह तरह हैं। ओके, ये Australia एक शॉप है और हम कस्टमर्स हैं, हमारे पास पैसा है, इवन हम लोग के पास नॉलेज है जो इन लोगों को चाहिए। ओके, तो हम कोई भी कंट्री चूज कर सकते हैं ना भाई, तो इसीलिए टेंशन नहीं लेना है। आज ये अपना रंग दिखा रहा है तो हम दूसरे कंट्रीज जा सकते हैं, ओके, न्यूजीलैंड ही चले जाएंगे या यूएसए अप्लाई करेंगे इधर से, कुछ भी बहुत सारा आइडियाज है, बहुत सारा आगे भी वेज है, क्योंकि हम कैपेबल है अपने आप में, इसलिए टेंशन नहीं लेना है। और रह गया मैं आगे बात करूँ TR का, ओके, अब TR पाँच साल का मिलने वाला था, अभी ये पाँच साल से सीधा तीन साल या दो साल, दो साल करने का, क्योंकि तीन साल इंडियन students को ही मिलने वाला है, मैंने जहाँ तक सुना है। तो ये अभी अप्लाइड नहीं हुआ है, जुलाई फर्स्ट में ही पता चलेगा। और एक बात, हाँ, जुलाई फर्स्ट से पहले अगर तुम TR अप्लाई करते हो तो तुमको पहले वाला रूल के हिसाब से TR मिलेगा, जो तीन साल पाँच साल जो मिल रहा है दूसरों को वैसा। अगर जुलाई फर्स्ट के बाद अगर तुम अप्लाई करते हो, जैसे हमारे रिजल्ट है ना डीकिन यूनिवर्सिटी जो हम लोग जिस हिसाब से स्टार्ट किए थे, हम लोग का लास्ट सेमेस्टर से मार्च से लेके जुलाई फोर्थ, मार्च फोर्थ से शायद स्टार्ट होगा जुलाई फोर्थ तक, तो जुलाई फोर्थ में हमारा रिजल्ट आएगा, तो हम फंस गए इसमें। जुलाई फर्स्ट के बाद हमारा रिजल्ट आएगा, तो जुलाई फोर्थ में हम लोग अप्लाई कर सकते हैं TR. तो तुम लोग का अगर रिजल्ट जुलाई वन से स्टार्ट पहले आ रहा है तो तुम जल्दी से जल्दी अप्लाई मार दो, सब कुछ रेडी रखो और अप्लाई करो जो तुम्हें ज़्यादा जल्दी अपना TR मिल जाए। मैं TR का बोल रहा हूँ, सब class four eight five visa, okay, PR नहीं, <laughs> शायद उल्टा सुन लेते हैं बहुत लोग। तो 485 visa अगर पहले अप्लाई करोगे तो तुम लोग को उस हिसाब से, रूल के हिसाब से तुम लोग को ग्रांट हो सकता है, ओके। और रह गया मैं आगे अब बात करूँ तो अब मैं बात करने वाला था TR का, जो मास्टर ऑफ IT जो भी यहाँ पे कर रहे हैं या अकाउंटिंग या जो भी प्रोफेशनल कोर्स, जितना भी प्रोफेशनल कोर्स है, ओके, कभी भी ये जो है ना ये प्रोफेशनल कोर्सेस, ये सब में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे लोग अगर पहले से कोई बीटेक आईटी इंजीनियरिंग या bachelor of engineering in computer science जिन्होंने किया है, वो पहले भी अपना स्किल असेसमेंट करवा सकते हैं स्टूडेंट visa पे। जो अभी मैं बताऊंगा इसका फ़ायदा क्या है, ये क्यों लोग करते हैं, क्योंकि बाद में मास्टर्स करने के बाद भी तो तुम ये स्किल असेसमेंट करवा सकते हो। लेकिन अभी मैं बताऊंगा, अगर बैचलर आईटी इंजीनियरिंग जो किया है पहले अपना इंडिया में या अपना पहले का यूनिवर्सिटी कॉलेज में, तो इधर इंजीनियर्स Australia उसको अप्रूव करता है। कुछ लोगों को अप्रूव किया है और कुछ लोग करवा रहे हैं, जिसका भी इंजीनियरिंग कोर्स है वो करवा रहे हैं, ओके, वो करते हैं इधर। ये मत सोचना कि बस ए सी एस ही करेगा, कंप्यूटर मतलब ए सी एस, वो नहीं होता है। सॉफ्टवेयर इंजीनियर, इंजीनियर नाम आ गया ना उसमें, जो कोर्सेस में इंजीनियर है, जो आईटी इंजीनियरिंग भी कोर्सेस होता है इंडिया में, जो यहाँ पे अप्रूव हो, होता है, इन लोग अप्रूव करते हैं इंजीनियर्स Australia. तो कुछ लोगों का यूनिवर्सिटी कॉलेज उसमें वो लिस्ट में आया है, वो लोग अप्रूव करवा रहे हैं। तुम लोग अपना अप्रूव करवा के स्किल असेसमेंट पहले करवा सकते हो। अगर अभी नहीं करवाए तो दूसरा एक और ऑप्शन है, जो यहाँ पे हम पढ़ के मास्टर्स ऑफ आईटी, तो यहाँ का डिग्री हम जो पढ़ेंगे वो ए सी एस अप्रूव करता है स्किल असेसमेंट के लिए।
तो एस सी एस अप्रूवल के लिए, जो स्किल असेसमेंट के लिए, उन लोग को चाहिए एक साल का प्रोफेशनल ईयर। तो बिना एक साल का प्रोफेशनल ईयर कंप्लीट किए तुम स्किल असेसमेंट नहीं करवा सकते हो। और ये स्किल असेसमेंट होता है PR के लिए। तो PR तुम अप्लाई कर ही नहीं पाओगे जब तक तुम्हारा स्किल असेसमेंट पूरा नहीं हो जाता, समझ रहे हो? तो दो साल का TR है, उसमें एक साल तुम प्रोफेशनल ईयर करोगे और उसके बाद तुम PR अप्लाई करोगे, तो तुम्हारे पास बचता है एक साल। तो वो एक साल में तुम लोग का वो स्किल असेसमेंट जो होता है ना, जो आई मीन प्रोफेशनल ईयर, उसको इसी स्किल असेसमेंट करवाने में किसी का तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना भी लग जाता है, समझ रहे हो? उतना ही फ्रीक्वेंट बहुत फास्ट नहीं होता है। तो तुम लोग को पास, आई I mean mean, हम लोगों के पास थोड़ा कम ही टाइम मिलता है PR अपना बनाने में, ओके। तो सब लोग इसी वजह से पैनिक है, लेकिन उतना भी टेंशन लेना नहीं है। पॉइंट बेस्ड सिस्टम होता है ना, उस पर भी लोग PR डालते हैं, जैसे वन एट नाइन visa हो गया, ये सारा visa में हम बिना जॉब एक्सपीरियंस का भी हम लोग उस पर PR अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जब तक हम जॉब एक्सपीरियंस कंप्लीट करेंगे तब तक ये कंट्री में हम रहेंगे ही नहीं, क्योंकि एक साल का एक्सपीरियंस उसमें मिनिमम दिखाना पड़ेगा, और उसमें भी हम लोग को पॉइंट्स अगर अच्छा दिखाना है तो तीन साल का एक्सपीरियंस माँगता है। तो मैंने ये भी सुना है कि बाद में हम लोग को एक और visa मिलेगा अगर हम यहाँ पे जॉब ले लेते ले लेते हैं तो, ओके। तो शायद ही मैंने ऐसा कुछ सुना है, अगर हो जाएगा तो और अच्छा है, ओके। तो अगर हम लोग अपना एक साल में प्रोफेशनल ईयर करते हैं, उसके बाद हम लोग अपना ये चार या छः मंथ का स्किल असेसमेंट करते हैं, तो हमारे पास बचेगा बस वही पाँच छः महीने। और पाँच छः महीने में कोई आईटी जॉब अगर हम करेंगे, हम लोग पहले भी आईटी जॉब अप्लाई कर सकते हैं स्टार्टिंग ऑफ TR, लेकिन उसमें क्या चांसेस थोड़ा कम होता है, क्योंकि मोस्ट प्रायोरिटी लोग जॉब रेडी प्रोग्राम जो पहले करते हैं, जो ये प्रोफेशनल ईयर थोड़ा बहुत करते हैं, जो थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस्ड हो जाता है ये चीज़ों में, तो उन लोगों को ज़्यादा प्रायोरिटी मिलता है, ओके। तो वो भी बात होता है, समझ रहे हो। अगर पहले मिल गया तो बहुत अच्छा है, लेकिन मोस्टली को लोग को छः महीने साल भर ऐसा कुछ लगता है ये सब करते करते आगे बढ़ने के लिए, ओके। और रह गया हम लोग के पास उतना टाइम नहीं रहेगा, तो टाइम नहीं रहेगा तो हम लोग अपना PR बनाने में थोड़ा पीछे रह जाएंगे। लेकिन अगर हम लोग का अगर वो भी ख़त्म हो जाता है तो हम करेंगे क्या, यही क्वेश्चन है ना बहुत लोगों का। तो देखो भाई, अगर उस टाइम पे भी हमारा PR नहीं हुआ, हम पॉइंट सिस्टम के हिसाब से 189 visa और 90 और 491 वो तीनों में अप्लाई करेंगे। हम लोग अपना 80, 85 या 90 जो कट ऑफ चल रहा है उस हिसाब से हम लोग अपना ऐसे ही भी PR के लिए अप्लाई कर सकते हैं विदाउट जॉब एक्सपीरियंस, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस उस टाइम तक हमारे पास टाइम नहीं है ना, मेन चीज़। यहाँ पे और दो तीन साल रहने दे देगा तो हम लोग को ईजी हो जाता अपना PR बनाने के लिए, लेकिन ये लोग उतना टाइम नहीं दे रहे, बात वो है हमारे पास। तो टाइम नहीं देंगे तो हम लोग अपना पॉइंट्स के हिसाब से अप्लाई मार के छोड़ देना है, अब जो होगा देखा जाएगा उसके बाद। और New South Wales even Victoria बहुत सारे students बहुत सारे तो नहीं बोलूँगा, कुछ students को मिलेगा, मिला है 90 पॉइंट्स पे PR मिला है, जिनका एक साल, दो साल के बाद इन लोगों का रेस्पॉन्स आता है PR का, समझ रहे हो? जब तुम अपना कंट्री पे होगे ना, तब यहाँ पे रेस्पॉन्स आएगा, वैसा भी होता है, समझ रहा समझ रहे हो? तो इसीलिए थोड़ा टेंशन होता है। पिछले वाले लोग क्या करते थे ऐसा सिचुएशन में, नया स्टूडेंट visa अप्लाई मारते थे यहाँ पे रुकने के लिए, जब तक उन लोग का डिसीजन नहीं आ जाता, समझ रहे हो? तो ये हो गया हम जैसे students जिनका घर पे फाइनेंशियल सिचुएशन थोड़ा ठीक है, उतना दिक्कत नहीं है, जो होगा देखा जाएगा, मिलेगा PR तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो कोई और दूसरा कंट्री देखेंगे। जैसे मानो हम भी जाएंगे न्यूजीलैंड, वहाँ पे सिटीजन बना के हम भी Australia आ जाएंगे, समझ रहे हो? एक सीधी उंगली से घी ना लिखने ना तो उंगली को टेढ़ा करना पड़ता है, यही चीज़ है, समझ रहे हो? हम जाके न्यूजीलैंड सिटीजन बन के हम यहाँ आ सकते हैं, या हम डायरेक्ट यूएसए अप्लाई कर सकते हैं, या कोई और दूसरा और कंट्री। 10 से 15 साल अगर फॉरेन में हम रह लिए हैं ना, तो बहुत ज़्यादा हम अचीव कर सकते हैं और बैक टू our country जाके बहुत चीज़ कर सकते हैं, समझ रहे हो? अगर 10 से 15 साल अगर हम फॉरेन में बिता लेते हैं, क्योंकि हम लोग अगर इंडिया में भी 10 से 15 साल अगर हम रुके तो हम लोग के पास, जैसे मैं बोल रहा हूँ ना, सेविंग्स इंडिया में जैसा अर्निंग है ना, यहाँ पे 5 साल में लोग एक डेढ़ करोड़ सेविंग कर लेता है। मैं TR का बात कर रहा हूँ, अगर 5 साल का TR मिला ना तो कोई भी बंदा यहाँ पे 1 से डेढ़ करोड़ या 2 करोड़ तक ऑन करके सेव करके रिटर्न जा सकता है। लेकिन अगर तुम इंडिया में 10 से 5 15 साल काम करो, भाई <laughs> गिने चुने लोग हो गए जो सेविंग कर पाते हैं, क्योंकि मोस्टली खर्च हो जाता है और सैलरी भी बहुत कम होता है। अभी शायद बहुत लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन जो भी जॉब कर रहे हैं ना, उनको कभी रियलाइज़ नहीं होगा वहाँ पे कि यहाँ पे आने के बाद हम लोग के साथ कितना सेविंग होता है, कितना आगे निकल जाते हैं हम लोग। वो बात है, डिफरेंस वो है, क्योंकि 15-20 साल जो जॉब कर रहे हैं उन लोगों को कभी आइडिया नहीं होगा वहाँ पे। ओके, तो उसी हिसाब से थोड़ा एक्सप्लोर करना चाहिए बाहर का कंट्रीज़ भी। और रह गया बात PR pathways में, दूसरा टाइप का लोग होते हैं जिसको हर कैसे भी करके PR चाहिए Australia में। ओके, तो वो लोग क्या करते हैं, कोर्स चेंज करते हैं। जिनका घर पे कोई फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ख़राब है, जिनका मतलब उधर कुछ पैसा ही नहीं है, जो लोन लेके आया है इधर, उन लोग करेंगे करेगा क्या, क्योंकि उन लोग को इधर अगर TR ख़त्म हो गया तो कुछ पैसे ऑन तो कर सकते हैं। वैसा भी students है, वैसा भी कुछ माइंडसेट का students है, मैं बाद में बात करूँगा। तो वो लोग क्या करते हैं, कोर्स चेंज करते हैं, मास्टर्स ख़त्म होते ही जो TR होगा ना हमारा, उस टाइम पे वो लोग वो कोर्स चेंज करते हैं। वो लोग क्या करते हैं, वो अर्ली चाइल्डहुड होता है ना, डिप्लोमा या मास्टर ऑफ अर्ली चाइल्डहुड, वो करते हैं। तो उनमें वो कर वो कोर्सेस जो ट्रेड में अभी एकदम पॉपुलर है ना, वैसा कोर्स करके अपना PR लेते हैं। वो लोग को बहुत कम पॉइंट्स में PR मिल जाता है। जैसे IT का है ना, 90-95 पॉइंट्स लेके आना पड़ता है, इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। मैं एक तरीके से समझाऊँ, IT students में जैसे for एग्जांपल अगर हंड्रेड सीट खाली है PR के लिए तो हज़ार students है इधर अप्लाई करने के लिए। ओके, अगर आ, ये nursing, early childhood, social work ये सब है ना, इन लोगों में सिक्सटी फाइव सेवेंटी पॉइंट्स में भी PR मिल जाता है। और for एग्जांपल इन लोगों का सीट ना 500 सीट खाली है तो 700-800 लोग ही है उस पर अप्लाई करने के लिए। ओके, तो इन लोगों का PR बहुत फास्ट और बहुत जल्दी और इजी तरीके से मिल जाता है। ये लोग पहले PR लेके बाद में अपना जो मन लगे वो काम कर सकते हैं। लेकिन ये कोर्स जो अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, जो यहाँ का गवर्नमेंट को चाहिए ऐसा ऐसा students जो अर्ली चाइल्डहुड में हो, जो सोशल वर्क हो, मास्टर इन कम्युनिटी सर्विस ऐसा कुछ सुना है, और डिप्लोमा इन कम्युनिटी सर्विस क्या क्या सुना है, वो सब ये कोर्स कंप्लीट करते ही उन लोगों को PR मिलता है भाई। प्लेसमेंट नहीं करना पड़ता, कोई भी जॉब नहीं करना पड़ता उसमें, बिना जॉब एक्सपीरियंस दिखाते ही इन लोगों को PR मिल रहा है, अभी मिल रहा है 2023 में। और रह गया इसमें क्या है कि तुम लोग का जो एक साल या दो साल होता है ना, उसी के अंदर कुछ आवर्स होता है जॉब करने का, वो कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन एक बात है, इन सब में थोड़ा सा दिक्कत है, अगर तुम यहाँ पे चार साल टोटल में अगर Australia में पढ़ते हो तो तुम लोग को आइल्स में एट एट बैंड और सेवन सेवन बैंड लेके आना नहीं पड़ता। अगर तुम लोग नहीं लेके आ, तुम्हारा जैसे मास्टर दो साल का किया है और एक साल का वो करने जाओगे अर्ली चाइल्डहुड, तो तुम लोग को आइल्स देना पड़ेगा, क्योंकि तीन ही साल हुआ ना, क्या चांसेस होगा पता नहीं। लेकिन एक बार migration एजेंट से बात कर लेना, जो यहाँ पे पूरा पूरा मोटिव ही लेके आया है, PR ही बनाना है, घर पे हमारा कुछ है ही नहीं, हमारा कंट्री में कुछ होने ही नहीं वाला हमारा, तो वो लोग के लिए ये चीज़ वो चूज़ करते हैं। ओके, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि फ्यूचर में अगर ये चीज़ अगर कुछ rule changes हो जाए, इन लोगों का दिमाग फिर से घूम जाए और ये कोर्सेज के ऊपर कुछ चेंजेस कर दे, तो ये ऑप्शन उतना भी सही नहीं है। लेकिन जो, जो रिस्क लेना चाहता है ना, जिसके पास कुछ भी नहीं है अपना घर पे, फाइनेंस, फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ख़राब है और Australia में ही उसका फ्यूचर है, वो ये ये चीज़ ले सकते हैं। ओके, और रह गया इधर लोग कुछ ऐसा भी है जो पैसा कमा के बस रिटर्न जाना चाहते हैं, उन लोगों को पढ़ने से भी कोई मतलब नहीं है, बस पैसा कमाना है, पार्ट टाइम करने ही आए हैं यहाँ पे। ओके, दिन रात part time, part time job करते ही करते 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 अर्निंग करके सेवन थाउजेंड ए यू डी, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, सेवन एट थाउजेंड ए यू डी भी लोग यहाँ पे अर्न कर रहे हैं। ज़्यादा घंटा काम करते हैं ज़रूर, सेवन थाउजेंड ए यू डी के लिए ज़्यादा घंटा काम करना पड़ता है, लेकिन फिर भी वो लोग ऐसा ईजी जॉब पकड़ते हैं कि उन लोगों को काम बहुत ईजी हो जाए और अर्निंग अच्छा हो। तो वैसा भी मेरा कुछ दोस्त है जिसका माइंड सेट ऐसा भी है, वो लोग बस यहाँ पे अर्निंग करके return back to their countries and वो लोग जॉब अपना बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं, जो फैमिली बिजनेस है।
अब ये चौथा टाइप का लोग है यहाँ पे। मैंने एक दो तीसरा टाइप बोल दिया। एक टाइप स्टडी फोकस, जो मैं अपने हिसाब से जा रहा हूँ, हमारा उतना भी दिक्कत नहीं है, अगर कल PR में नहीं हुआ भी कोई दिक्कत नहीं है, बाकी सारे कंट्रीज़ भी बहुत ऑप्शन है। और रह गया दूसरा टाइप का जो कोर्स चेंज करते हैं, जिसको हर हालत में PR चाहिए। तीसरा टाइप का लोग जो अर्न एंड गो बैक, वो भी एक सही है, ठीक है, जिसका घर पे पेरेंट्स का बहुत सारा आई मीन चिल्ड्रंस नहीं है, बस एक ही लौता एक ही बेटा है, या वो ऐसा सिचुएशन है, पेरेंट्स को देखना होगा, तो उस हिसाब से तो earn and go back is best option for them. और चौथा टाइप का जो students है जो यहाँ पे है, जिसको कोई मतलब नहीं, जिसको पढ़ना भी नहीं है, जिसको अर्निंग भी नहीं करना है, जिसको ऐसे ही बैठना है वेले की तरह, ओके, ऐसा भी लोग यहाँ पे है जिसको कोई दिक्कत नहीं है। भाई स्टूडेंट visa जो यहाँ पे मिल रहा है ना, जो TR मिल रहा है, उसका जो वैल्यू है ना बहुत एक्सपेंसिव है। एक हिसाब से बहुत बहुत गिने चुने लोगों को ये visa मिलता है यहाँ पे आने के लिए। कितना लोग अभी भी तरस रहे हैं अपना अपना कंट्रीज़ में, जो ऊपर से तो बोलते हैं कि हाँ भाई हमारा देश में सब कुछ है, मेरे लिए ये है वो है, लेकिन अंदर ही अंदर अगर उनको आज भी visa मिलता है ना, वो जाने आने के लिए कुछ रुकेंगे नहीं, समझ रहे हो, आराम से आ जाएंगे। वैसे भी लोग हैं। तो मुझे लगता है ये फोर्थ टाइप का आदमी है ना, जो यहाँ पे पढ़ना भी नहीं चाहते, काम भी नहीं करना चाहते और फालतू में बैठ रहे हैं, ऐसे ही इंजॉय कर करके गुजारा निकाल रहे हैं। तो ऐसे ऐसे लोगों को visa दे दे के यार अच्छा अच्छा अपॉर्चुनिटीज़ को जो students होता है ना, जो यहाँ पे कुछ करना चाहते थे, उनका उनका सीट ये लोग खा जा रहे हैं। सीधा सीधा बात वही है, समझ रहे हो। तो वही बात बोलना चाहूँगा, अभी भी अगर वो सिचुएशन में हो तो भाई थोड़ा अपने आप को बिल्डअप करो, ऐसा ऐसा नॉलेज यहाँ पे लो, एक्सपीरियंस लो। यहाँ का जो ड्राइविंग लाइसेंस मिल रहा है तुमको, ऑस्ट्रेलियन ड्राइविंग लाइसेंस, तुम फ्यूचर में अगर यूएसए जाओगे डायरेक्ट कन्वर्ट करने का भी कुछ अच्छा ऑप्शंस मिल सकता है, ओके। यहाँ का वैल्यू है ना भाई, यहाँ का डिग्री का वैल्यू है, यहाँ का वर्क एक्सपीरियंस का वैल्यू है, सब कुछ का वैल्यू है ना दूसरा कंट्रीज़ में। नेपाल से जो मैं कार्ड लेके आया था ना, कोई वैल्यू नहीं है इधर, <laughs> समझ रहे हो। आई मीन छः महीने के बाद हमको सबको चेंज करना पड़ता है। इंडिया से भी जो ड्राइविंग लाइसेंस लाते हैं सबको चेंज करना पड़ता है। तो कुछ तो फ़ायदा है ना। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, लेकिन मैंने ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई किया। मैं महीने में एक वीडियो निकाल रहा हूँ, लेकिन कुछ दोस्तों ने बोला है लंबा वीडियो भी हो तो सब बताना, ओके। तो मैं बता दिया कि देखो हम आईटी वालों के लिए कंपटीशन बहुत हाई है, जो नर्सिंग कर रहे हैं और जो दूसरा हेल्थ सेक्टर का जो भी पढ़ाई कर रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत ईजी है, उन लोगों में कंपटीशन बहुत कम है। और एक बात ये है कि हम अगर PR नहीं ले पाए तो इसका बात ये नहीं कि हम कैपेबल नहीं है भाई। हमारा यहाँ पे मुश्किल वाला चीज़ ना हम लोग को बहुत मेहनत करना पड़ता है। अगर कुछ बड़ा करने जा रहे हो ना तो ज़्यादा मेहनत लगता है और रास्ता भी उतना ही ख़राब होता है। जो इजी वाला चीज़ है ना, मतलब वो उसके लिए तुम बड़ा कुछ अचीव नहीं करने जा रहे हो, तो वो इसका रास्ता बहुत ईजी होता है। ये डायलॉग मैंने शायद खान सर का सुना था वीडियोस में, समझ रहे हो? वो मोटिवेशन के लिए बहुत बेस्ट है मेरे लिए भाई, तो मैं भी वही रिकमेंड करूँगा। ओके, और हाँ लास्ट में कुछ ना हो तो पॉइंट के हिसाब से डाल देना PR के लिए, जो होगा अपना देखा जाएगा। क्योंकि बहुत लोगों को न्यू साउथ वेल्स में नाइन्टी पॉइंट्स में एक नेपाली को PR मिला है, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए अप्लाई किया था PR without work experience. Okay, वैसा भी होता है, एटलीस्ट ट्राई मार लेना, जो होगा देखा जाएगा। शायद नाइन्टी मिनट्स हो गया, अब ट्वेंटी मिनट्स होने जा रहा है। Thank you for watching this video. और कोई ऐसा क्वेश्चन है ना तो नीचे एक मैं लिंक डालूंगा, उसमें तुम लोग अपना क्यू एन ए यानी क्वेश्चंस डालते जाना। मैं एक बार क्यू एन ए भी वीडियो बनाने वाला हूँ। Okay, thank you for watching this video.